साउथ अफ्रीका के 34 साल के क्रिकेटर ab de villiers के अचानक संन्यास के ऐलान के बाद क्रिकेट जगत सकते में है। उन्हें क्रिकेट का सुपरमैन माना जाता है। अपने 14 साल के करियर में de Villiers ने ऐसे कई मुकाम हासिल किए हैं जो उन्हें एक खास क्रिकेटर के तौर स्थापित करते हैं। लेकिन इस बीच de Villiers के बारे में कई मिथक भी गढ़े गए हैं जो सही नहीं हैं। यानी de Villiers के तमाम कारनामों के बीच कुछ ऐसे कारनामों में भी उनका नाम शामिल कर लिया जाता है जो उन्होंने नहीं किए हैं। इस बात का खुलासा किसी और ने नहीं बल्कि खुद de Villiers ने अपनी आत्मकथा एबी द ऑटोबायोग्राफी में किया है। आइए आपको बताते हैं de Villiers के बारे में कुछ ऐसी बातें जो सही नहीं है लेकिन उनके नाम के साथ जोड़ दी गई हैं। दावा, de Villiers साउथ अफ्रीका की अंडर 19 बैडमिंटन के नेशनल चैंपियन थे। सच्चाई, de Villiers ने कभी स्कूल लेवल पर भी बैडमिंटन नहीं खेला। उन्होंने अब तक जीवन में बस एक बार बैडमिंटन का गेम खेला था, वह भी सिर्फ मजे के लिए अपनी टीम के साथ ही विकेटकीपर मार्क बाउचर के साथ। दावा, यह कहा जाता है कि साउथ अफ्रीका की जूनियर हॉकी टीम के लिए उनका सिलेक्शन हो गया था, लेकिन उन्होंने क्रिकेट को प्रायोरिटी दी। सच्चाई, हाई स्कूल की पढ़ाई के दौरान उन्होंने एक साल तक हॉकी खेली थी, लेकिन वह कभी भी नेशनल टीम के लिए सिलेक्ट नहीं हुए और ना ही कभी सिलेक्ट होने के कभी करीब भी पहुंचे। दावा, कहा जाता है कि वह साउथ अफ्रीका की जूनियर फुटबॉल टीम के लिए सिलेक्ट हुए थे। सच्चाई, de Villiers ने अपन जीवन में कभी फुटबॉल का कोई मैच ही नहीं खेला। हाँ, यह जरूर है कि स्कूल के दिनों में मैदान पर आते जाते उन्होंने फुटबॉल को किक जरूर मारी है। क्रिकेट टीम के वार्म अप के दौरान भी फुटबॉल उसका हिस्सा रही है। दावा, कहा जाता है कि वह साउथ अफ्रीका की जूनियर रग्बी टीम के कप्तान थे। सच्चाई, ना वे कभी कप्तान रहे और ना ही कभी रग्बी में साउथ अफ्रीका की किसी टीम से खेले। दावा, कहा जाता है कि de Villiers के नाम साउथ अफ्रीका में स्विमिंग के छह नेशनल रिकॉर्ड्स दर्ज हैं। सच्चाई, प्राइमरी स्कूल में अंडर नौ स्विमिंग में ब्रेस्ट स्ट्रोक का एक रिकॉर्ड बनाया था, लेकिन नेशनल लेवल पर स्कूल गेम्स में स्विमिंग का कोई रिकॉर्ड उनके नाम कभी नहीं रहा। दावा, de Villiers साउथ अफ्रीका की जूनियर डेविस कप टीम में शामिल थे। सच्चाई, लड़कपन के दिनों में वे टेनिस खेलते जरूर थे, लेकिन कभी डेविस कप की टीम में सिलेक्ट नहीं हुए। दावा, गोल्फ में भी उन्होंने बड़े स्तर पर खेल दिखाया है। सच्चाई, पंद्रह साल की उम्र में उन्होंने एक बार गोल्फ में हाथ जरूर आजमाया था, लेकिन इसके बाद गोल्फ के लिए उनके पास कभी वक्त ही नहीं रहा। आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटा बजाना तो भूलिएगा ही मत। धन्यवाद।